Now students देखिए फिर से बोट एंड स्ट्रीम वाला क्वेश्चन आया 2017 में, कह रहा है कि speed of a boat in still water is 15 kilometre per hour. Okay, तो still water का मतलब मैंने आपको बताया जो पानी रुका हुआ रहता है ना, जैसे तालाब में जो पानी रहता है पॉन्ड में, तो फिर से वही काम करना है, ये still water बना लेते हैं यहाँ पे समझने के लिए। ओके, और ये देखिए ये still water है। ओके करेक्ट, तो ये है आपका still water यानी कि रुका हुआ पानी। ओके, जैसे तालाब में पानी रुका रहता है, ठीक है ना, वैसा। तो still water में जो boat है उसकी स्पीड कितनी है, ये boat है आपकी, और boat की स्पीड इन still water, समझ जाना, ये डायग्राम बना दिया इसी में समझ जाना ना। स्पीड कितनी है boat की still water में, 15 kilometre per hour, 15 kilometre per hour, correct. अब क्या कहता है, it goes 30 kilometre upstream and returns back at the same point in 4 hours and 30 minutes. ठीक है, upstream का मतलब क्या होता है, ये जो boat है ये 30 किलोमीटर upstream जाती है। upstream का मतलब जिधर पानी फ्लो कर रहा है उसके ऑपोजिट डायरेक्शन में। ओके, तो सबसे पहले आप upstream का डायग्राम बनाओगे यहाँ पर। सो upstream, तो upstream में ध्यान जरा चेक करिए बच्चों, upstream का मतलब ये देखिए, ये, ये पानी इस तरीके से फ्लो कर रहा है, ये इस तरीके से, ये लीजिए, करेक्ट। और इन्होंने हमसे फाइनली क्या पूछा है, find the speed of the stream, ये यानी कि जो पानी फ्लो कर रहा है, ठीक है ना, इसकी स्पीड कितनी है। तो आप अज्यूम करोगे क्या, speed of the stream be, let the, यहां पे लिख लेते हैं ना, let the speed of the, let the speed of the stream be x kilometre per hour. माना कि स्ट्रीम की स्पीड कितनी है, x kilometre per hour, ये आप मान लीजिए, ठीक है ना। तो अब यहाँ पर आप boat बना लो इस तरीके से। अब बताओ स्ट्रीम ऐसे करके फ्लो कर रही है, ये स्ट्रीम की डायरेक्शन है, देख रहे हो आप, और boat आपकी स्ट्रीम के जस्ट ऑपोजिट चल रही है, यानी कि boat का मोशन ऐसे, ये boat का मोशन ऐसे, ठीक। इसको हम upstream बोलते हैं, जब स्ट्रीम के ऑपोजिट डायरेक्शन में boat चलती है। और याद रखिएगा, speed of, speed of boat in upstream, जब भी आपको upstream में boat की स्पीड निकालनी होती है तो क्या बताया मैंने, boat की जो स्पीड है still water में, है ना, उसमें से आप स्ट्रीम की स्पीड माइनस कर दीजिए, ठीक है। तो boat की स्पीड कितनी है still water में, 15, और इसमें से माइनस करेंगे speed of the stream, speed of the stream कितना माना है x, तो 15 माइनस x kilometre per hour, ये क्या होगी, ये boat की स्पीड होगी कहाँ, upstream में। ओके, और इसी तरीके से अगर आप डाउन स्ट्रीम का केस देखोगे तो यहाँ पे देखिए जरा, डाउन स्ट्रीम का मतलब क्या होता है कि पानी जिस डायरेक्शन में फ्लो कर रहा है, है ना, boat उसी डायरेक्शन में चल रही है, तो ये आपकी स्ट्रीम है, ये आपकी स्ट्रीम है इस तरीके से, और बोट भी उसी डायरेक्शन में मोशन कर रही है, बोट का भी मोशन इधर ही है, है ना। तो यहाँ क्या होगा, स्ट्रीम बोट को धक्का देगी और बोट की स्पीड बढ़ जाएगी। यानी कि इस बार अगर आपको बोट की स्पीड निकालनी है तो कैसे निकालोगे, बोट की स्पीड में स्ट्रीम की स्पीड ऐड कर दोगे। Okay, so speed of boat in down stream, speed of the boat in down stream कितना हो जाएगा, यहाँ से ध्यान से चेक करिएगा, बोट की स्पीड still water में और प्लस करेंगे इसमें हम स्ट्रीम की स्पीड, स्ट्रीम की स्पीड कितनी है एक्स, तो 15 plus x kilometre per hour. Okay, यही सारे क्वेश्चंस में मैंने आपको बताया, बहुत सारे क्वेश्चंस कराए हैं ऐसे। अब सुनो, अब अगर आप ध्यान से चेक करोगे बच्चों, जाने का और वापस आने का समय कितना है, 4 आवर्स एंड 30 मिनट्स, है ना। यानी कि टोटल टाइम कितना है, ध्यान से सुनो, time taken in up stream, up stream में जाने का समय और डाउन स्ट्रीम में वापस आने का समय, ठीक है। अप स्ट्रीम में कितना जाता है, 30 किलोमीटर, और उतना ही वापस आता है, ठीक। यानी कि दोनों जगह डिस्टेंस कितनी है, 30 किलोमीटर। ओके, तो जाने का प्लस आने का समय जो है वो टोटल टाइम कितना दिया है, 4 आवर 30 मिनट्स। अब देखो इस चीज़ को हम यहाँ पर आपको दिखाते हैं, थोड़ा सा यहाँ पे देखिएगा स्टूडेंट्स, जो आपको टोटल टाइम दिया हुआ है वो कितना है, 4 आवर्स और प्लस 30 मिनट्स, है ना। 4 आवर 30 मिनट्स का मतलब होता है 4 आवर प्लस 30 मिनट्स। अब देखो 4 आवर में 30 मिनट्स आप डायरेक्टली नहीं ऐड कर सकते हो, तो आप इसको ऐसे लिखोगे 4 आवर और प्लस, हाँ भाई 30 मिनट का मतलब क्या होता है, हाफ आवर, भाई 30 को 60 से डिवाइड लगाओगे कितना आ जाएगा, वन अपॉइंट टू, ठीक है ना। मिनट को आवर में चेंज करने के लिए 60 से डिवाइड लगाओगे, इसको 60 से डिवाइड लगाओगे तो आएगा कितना, वन बाई टू, तो वन बाई टू आवर। अब ये भी आवर में हो गया, ये भी आवर में हो गया, दोनों को ऐड कर लो, तो यहाँ से जो आपका टोटल टाइम हो जाएगा वो हो जाएगा कितना, 4 plus one upon two hour, correct. तो यहाँ से हो जाएगा कितना, two four the eight plus one nine, nine by two hours, ये लीजिए, ठीक। तो nine by two hours total time है। अब आप कुछ मत करो, आप time taken in up stream निकाल लो, time taken in down stream निकाल लो, उठा के दोनों को ऐड करके इसके इक्वल रख दो, ठीक। क्योंकि जाना, जाने का प्लस आने का टाइम कितना है total, nine by two hours है, ठीक। तो आपकी इक्वेशन बन जाएगी। अब time taken up stream, up stream का टाइम, टाइम का फॉर्मूला क्या होता है बताइए, distance upon speed. Okay, time is equal to distance upon speed. तो time taken up stream, T U का मतलब time taken in up stream, T U is equals to distance upon speed. Distance कितना है अप स्ट्रीम का, 30, चेक कर लो कितना है, 30 किलोमीटर। सो डिस्टेंस अपॉन में स्पीड, अप स्ट्रीम में बोट की स्पीड कितनी है, 15 माइनस एक्स है। ओके, नाउ इसी तरीके से यहाँ पे आ जाइए, time taken in down stream कितना हो जाएगा, डाउन स्ट्रीम में भी डिस्टेंस तो उतना ही है, कितना, 30 kilometre. So time is equal to distance upon में स्पीड, स्पीड इस बार कितनी ले लेंगे, 15 प्लस एक्स, है ना।
बस अब दोनों टाइम को ऐड कर देंगे। यहाँ पे ध्यान से चेक करना बच्चों, टाइम टेकन इन अपस्ट्रीम और plus time taken in down stream, तो टोटल टाइम आ जाएगा। और टोटल टाइम कितना दिया हुआ है, नाइन बाई टू आवर्स, तो इसको नाइन बाई टू के इक्वेट कर देंगे। अब टाइम टेकन इन अपस्ट्रीम कितना है, thirty upon fifteen minus x. देखो ये क्वेश्चन थोड़ा सा डिफरेंस है, डिफरेंट है इसमें। लास्ट क्वेश्चन में क्या बोला था उसने, ध्यान से चेक करो। लास्ट क्वेश्चन में उसने बोला था भाई क्या कि अपस्ट्रीम जाने में जो समय लगता है वो डाउन स्ट्रीम के कंपैरिजन में वन आवर ज्यादा लगता है। तो हमने क्या किया था, ज्यादा टाइम में से कम टाइम को सब्ट्रैक्ट करके वन के इक्वल रखा था। ये वो वाला क्वेश्चन नहीं है, ये दूसरा क्वेश्चन है। यहाँ पर आपको जाने का प्लस आने का दोनों का टोटल टाइम दिया हुआ है, तो जाने का टाइम और प्लस आने का टाइम, यानी कि time in upstream plus time in down stream, दोनों को ऐड करके टोटल टाइम के इक्वल रख दोगे। ओके, तो प्लस टीडी, टीडी कितना है, थर्टी अपॉन टीडी का मतलब time taken in down stream, thirty upon fifteen plus x, okay, is equals to nine by two. अब यहां से इस इक्वेशन को बस सॉल्व करना है और आंसर निकालना है। चलिए देखते हैं क्या होता है। आ जाइए, तो आपके पास कितना है, थर्टी अपॉन कितना है देख लेते हैं, thirty upon fifteen minus x है ना। So thirty upon fifteen minus x और plus thirty upon fifteen plus x is equals to nine by two. यहाँ ब्रैकेट लगाओ और यहाँ से थर्टी कॉमन ले लो, थ्री जीरो थर्टी कॉमन लेंगे तो यहाँ बचेगा क्या, one upon fifteen minus x और प्लस यहाँ बचेगा one upon fifteen plus x, okay, is equals to nine by two. सही है, सॉल्व करिए बच्चों। ये वाला जो थर्टी है ये इधर मल्टीप्लाई कर रहा है, उधर जाके डिवाइड कर देगा, तो यहाँ से बचेगा आपके पास one upon fifteen minus x और plus one upon fifteen plus x, है ना, इज इक्वल्स टू नाइन। अब ध्यान दो जरा, ये थर्टी आके जब इधर डिवाइड करेगा तो टू में नीचे मल्टीप्लाई हो जाएगा, ठीक, ये लीजिए। अब इधर सॉल्व करो, इन दोनों का एलसीएम लोगे तो क्या हो जाएगा, यहाँ से इसको कैसे सॉल्व करते हैं, नीचे ये दोनों मल्टीप्लाई हो जाएंगे, यानी कि fifteen minus x into fifteen plus x, और ये जाके इधर मल्टीप्लाई करेगा fifteen plus x into one, fifteen plus x, okay, और plus fifteen minus x into one, fifteen minus x, okay, is equals to nine upon two into thirty. Now solve करेंगे, थ्री थ्री ज़ा और थ्री टेन ज़ा, करेक्ट। तो यहां से क्या हो जाएगा आपका फिफ्टीन प्लस एक्स, ओके, और प्लस से ब्रैकेट ओपन करोगे, so plus fifteen minus x upon नीचे क्या है a minus b into a plus b, a का स्क्वायर माइनस बी का स्क्वायर, है ना। तो यहां से हो जाएगा ए का स्क्वायर यानी कि फिफ्टीन का स्क्वायर और माइनस बी का स्क्वायर यानी कि एक्स का स्क्वायर इज इक्वल्स टू, अब देखो थ्री बचा और नीचे टू इंटू टेन ट्वेंटी बच गया, सो थ्री बाय ट्वेंटी।
नाउ ये x से x कैंसिल हो जाएगा, 15 प्लस 15 ऊपर कितना आ जाएगा, 30 30, ओके करेक्ट। अपॉन में 15 का स्क्वायर 225 होता है और minus x square is equals to में 3 अपॉन ट्वेंटी। अब क्रॉस मल्टीप्लिकेशन करेंगे, यहाँ ब्रैकेट लगाएँगे, क्रॉस मल्टीप्लिकेशन, ध्यान दो, दिस इंटू दिस यानी कि 3 into in the bracket 225 minus x square is equals to में 20 into twenty into three zero thirty, correct. Solve करेंगे, थ्री टू ट्वेंटी फाइव से मल्टीप्लाई करेंगे, थ्री फाइव ज़ा होता है फिफ्टीन, वन जाएगा, थ्री टू ज़ा सिक्स प्लस वन सेवन, थ्री टू ज़ा सिक्स, थ्री फाइव ज़ा फिफ्टीन, वन, थ्री टू ज़ा six plus one seven, three to ज़ा सिक्स, ओके। कितना आएगा, सिक्स सेवन फाइव आ जाएगा। Now minus three into x square, three x square is equals to में टू थ्री ज़ा सिक्स होता है और डबल जीरो, ये लीजिए, ठीक। उसके बाद अब बच्चों minus three x square right में जाएगा, है ना, तो क्या हो जाएगा, पॉजिटिव। अच्छा एक चीज़ और, क्या इसमें बच्चों एक्स का टर्म, टर्म नहीं आ रहा है? नहीं आ रहा है, चलो कोई बात नहीं, नहीं आ रहा है तो नहीं आ रहा है, क्या दिक्कत है ना। तो एक काम करो जरा, एक काम करो आप, ज़्यादा दिक्कत नहीं है, माइनस थ्री एक्स स्क्वायर को राइट हैंड साइड भेजोगे तो पॉजिटिव हो जाएगा, और प्लस का 600 तो था ही, है ना, और 675 को राइट हैंड साइड भेजोगे कितना आ जाएगा, माइनस सिक्स सेवेंटी फाइव आ जाएगा, ये लीजिए, और इधर बच गया जीरो, ठीक। तो क्या हो गया, zero is equals to three x square, और देखो छः सौ माइनस छः सौ पचहत्तर माइनस सेवेंटी फाइव, अब माइनस सेवेंटी फाइव को वापस इधर लेके आओगे तो पॉजिटिव हो जाएगा, ठीक। तो seventy five is equals to three x square, okay, ये हो गया। अब यानी कि three x square is equals to seventy five, तो three x square is equals to बच्चों सेवेंटी फाइव। अब ये थ्री जाके उधर डिवाइड करेगा, so x square is equals to seventy five divided by three, three one ज़ा थ्री, थ्री टू ज़ा सिक्स, ओके, और वन जाएगा, सही है ना, हाँ, थ्री फाइव ज़ा फिफ्टीन, तो ये लीजिए x square is equals to बच्चों ट्वेंटी फाइव। अब ध्यान दें बच्चों, यहाँ से आप स्क्वायर हटाओगे, है ना, हाँ हाँ फाइव तो होगा, लेकिन सुन तो लो भाई, स्क्वायर रूट लगा के प्लस माइनस क्वाड्रेटिक इक्वेशन पढ़ रहे हो ना आप, तो दो वैल्यू निकालोगे, पॉजिटिव भी नेगेटिव भी, है ना। तो x is equals to plus minus five, यानी कि बच्चों x is equals to plus five भी हो सकता है या x is equals to minus five भी हो सकता है। निकाल के तो आप दिखाओगे ही ना एग्जाम में, बट ये वाले वैल्यू को हम रिजेक्ट कर देंगे। क्यों? क्योंकि जो स्ट्रीम की स्पीड है वो नेगेटिव नहीं हो सकती। हाँ, तो फाइव पॉजिटिव वाला लेंगे किलोमीटर पर आवर, ठीक है ना। तो उसने हमसे क्या पूछा था, स्पीड ऑफ द स्ट्रीम, तो speed of the stream is कितना आ रहा है, so the speed of the stream हाँ is five kilometre per hour, okay. तो this is your final answer, कर लीजिए।